बिस्मिल्य राफ्मन रहीमस सलाम अलेकम आज मैं आपके साथ चिकन विंक्स की रेसिपी शेयर करूँगी सबसे पहले मैं मेरीज निशन थ्यार कर लूँगी एक कप मैं ले रही हूँ देई आदा काप इसमें मैं शामिल करूँगी ओली पाइल और इसको मैं मिक्स कर लूँगी अब इसमें मैं दो खाने के चंबच लेमूबा रस शामिल करूँगी एक खाने के चंबच इसमें मैं डालूँगी लसर रजरक का पेस्ट इसको मैं मिक्स कर लूँगी अब इसमें मैं मसाले शामिल करूँगी एक चाय के चंबच कुटी लाल मिर्च एक चाय के चंबच लाल मिर्च पेसी हुई देर खाने के चंबच नमक और थोड़ा सा लाल रंग मैं बहुत कम मसाले इस्तमाल कर रही हूँ आप जाहें तो अपनी मर्जी से मसाले बढ़ा सकते हैं इनको मैं मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से आखिर में एक खाने के जमर जिसमें मैं डालूँगी कसूरी मेथी और इसको भी मिक्स कर लूँगी अब इसमें मैं विंग्स शामिल कर दूँगी विंग्स मैंने सकिन के साथ लिये हैं अच्छी तरह से मैं इनको मिक्स करूँगी विंग्स मैंने अच्छी तरह से मैरिनेट कर लिया है अब इसको कवर करके मैं पूरी रात के लिए फ्रिज में रख दूँगी विंग्स मैंने निकाल लिये हैं फ्रिज में से अब मैं इनको बेक करूँगी आप चाहें तो इसको deep fry कर ले और चाहें तो इसको grill कर ले एक ट्रेली है मैंने इसके उपर मैंने foils रहा दिया है तांके जो भी wings का पानी है वो इसके उपर गिरे ट्रे के उपर मैं आप जाली का stand लगाऊंगी और इसके उपर मैं आप wings रखूंगी आप चाहें तो direct tray में भी wings रख सकते हैं लेकिन अगर आइससे जाली के उपर रखेंगे तो ये बहुत अच्छी तरह से bake होंगे बेक करने से पहले थोड़ा सा मैं इनके उपर आउयल लगाऊंगी प्री हीटिट अवन में अब मैं इनको 50 मिंट के लिए बेक करूंगी 25 मिंट एक साइड से और 25 मिंट दूसरी साइड से 50 मिंट हो गए हैं और विंग्स मैंने निकाल लिया हैं अवन में से दोनों तरफ से अच्छी तरह से bake हो चुके हैं 25 मिंट के बाद मैंने इनकी साइड चेंज कर दी थी चिकन विंग्स त्यार हैं मैं इनको डिश आउट करूंगी और आखिर में इसके ओबर मैं ट्राइब पार्सले और चार्ट मसाला चिर्कूंगी चिकन विंग्स त्यार हैं रेस्पी अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीज़ेगा तांके मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल सके अलाहाफिज